गुड मॉर्निंग, नमस्कार, सत श्री अकाल, आभार। आप लोगों का मैं इस चैनल में स्वागत करता हूं और मैं आज आपके लिए लाया हुआ हूं 20 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो चित्र पर आधारित है, इलेक्ट्रिक सिंबल पर आधारित है। और अभी UPPCL एग्ज़ाम की दृष्टि से और भी जो Electrical एग्ज़ाम होने वाले हैं, रेलवे ALP TECHNICIAN के जो एग्ज़ाम होने वाले हैं उसके दृष्टि से भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो आप लगातार इस वीडियो को देखते रहें। मैं आप लोगों के लिए इम्पॉर्टेंट Electrical से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस हैं मैं लाता हूं, ढूंढ कर लाता हूं और ये क्वेश्चन पूछे गए क्वेश्चंस हैं, आप इसलिए इस पे लगातार नज़रें जमाए रखें और कंटिन्यू। अगर आप हमारे सब्सक्राइबर्स हैं तो आपको तहे दिल से धन्यवाद देना चाहता हूं। अगर आप लोग हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन्स दबाना ना भूलें और ऑल को सेलेक्ट कर लें। और मैं चलिए आज इस क्वेश्चन को स्टार्ट करता हूं। इसमें जो 20 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसको उस पर डिस्कस करता हूं। आप देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिए, जो क्वेश्चन है हमारे बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस पर आप ध्यान दें। निम्नलिखित में से कौन सा डायोड नीचे दिए गए प्रतीक को दर्शाया जाता है? देखिए ये जो डायोड है कौन सा डायोड है, आप इस डायोड का नाम देखें। अगर इस डायोड को आप देखेंगे तो इसमें क्या है, आपको इस तरह के ट्रायंगल्स बने हैं और ट्रायंगल्स में और जो है इस तरह के जो है आपको दिया गया है। और अगर ऐसा आपको डायोड मिलता है इस तरह का, इस फिगर के जैसा, तो निश्चित रूप से ये जो डायोड होगा वो आपको टनल डायोड होगा। ठीक है, इसका जो ऑप्शन बी होगा ये करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा। तो आप यहाँ पे देखें इसमें जो दिया गया है ऑप्शन बी है, ये आपका करेक्ट आंसर है, ऑप्शन बी है और ये आपका करेक्ट आंसर है, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। टनल डायोड का उपयोग हम लोग करते हैं गीगा हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी पर कार्य करने वाले एम्पलीफायर्स में लगाते हैं और ऑक्सीलेटर्स में भी लगाते हैं इसको। इसके अतिरिक्त इसका जो होगा उपयोग किया जाता है, इसका जो उपयोग किया जाता है इसके अतिरिक्त फ्लिप फ्लॉप सर्किट्स में जेनर डायोड का प्रयोग किया जाता है। तो जेनर डायोड का जो प्रयोग होता है फ्लिप फ्लॉप सर्किट में किया जाता है और टनल डायोड का उपयोग गीगा हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी पर कार्य करने वाले जितने भी एम्पली-, एम्पलीफायर्स हैं और ऑक्सीलेटर्स हैं उसमें किया जाता है। तो इसका सही उत्तर जो हो जाएगा वो सही उत्तर आप यहाँ पे देख सकते हैं, इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन बी। तो चलिए मैं आगे बढ़ता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन, आप नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे ध्यान दें। दिया गया चित्र क्या दर्शाता है, तो आप ध्यान दें। ये जो चित्र है आपका, आप इसमें देखिए एनोड है, कैथोड है, दो दो सिरा है दिया हुआ है। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये क्या है, एनोड है, और ये क्या है, इधर से आप कैथोड देख रहे हैं। और इसमें जो है ये डायोड है, यहाँ पे लगा हुआ डायोड है और एक पैरेलल कैपेसिटर है, डायोड और एक पैरेलल कैपेसिटर है यहाँ पे। तो इस तरह के जो आपको चित्र अगर दिखेगा तो इसका नाम होता है बैरेक्टर डायोड। बैरेक्टर डायोड होता है इसका नाम। इसका ऑप्शन ए सही है। देखिए बैरेक्टर डायोड का जो प्रयोग होता है उच्च फ्रीक्वेंसी हेतु किया जाता है। इसका जो किया जाता है कि उच्च फ्रीक्वेंसी हेतु किया जाता है। आप यहाँ पे ध्यान दें, इसमें जो फ्रीक्वेंसी होती है उच्च फ्रीक्वेंसी पे इसको काम करने वाले पे लगाया जाता है, अर्थात सर्किट में रिसीवर्स के रिमोट कंट्रोल ट्यूनिंग सर्किट में भी इसका प्रयोग किया जाता है। तो इस तरह से इसका ऑप्शन ए क्या होगा, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। तो चलिए मैं आगे की ओर चलता हूँ, आगे की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा, नीचे प्रदत्त चिन्ह को पहचानिए। देखिए N P N transistor, option A है N P N transistor, option B है P N P transistor, option C है J F E T transistor, option D है मॉसफेट, ऑप्शन ई है यू जे टी। देखिए इसमें इस तरह के जो ट्रांजिस्टर्स होते हैं, इसमें इमीटर है, एमीटर, कलेक्टर और बेस है। ठीक है, जब एमीटर से इन करने वाला होता है, एमीटर की तरफ से इन करने वाला होता है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, पी एन पी ट्रांजिस्टर बोलते हैं। ठीक है, ठीक है, इसको क्या बोलते हैं, पी एन पी ट्रांजिस्टर बोलते हैं। तो इसका ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन बी, ऑप्शन बी क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर। आप ऑप्शन बी की ओर ध्यान दें तो option B is the correct answer. P N P transistor, इसमें दो पी क्षेत्र तथा इसके बीच एक तला एन क्षेत्र होता है। इसमें कलेक्टर एवं बेस को ऋणात्मक, कलेक्टर एवं बेस को क्या माना जाता है, ऋणात्मक, तथा एमीटर को धनात्मक बायस भी जाती है। इसमें धारा प्रवाह छिद्र के कारण होता है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी। ऑप्शन बी क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो चलिए मैं आगे की ओर चलता हूँ, ध्यान दें आगे की क्वेश्चन, किस प्रकार के वोल्टेज या करंट का चित्र में दिखाया गया। देखिए इस प्रकार का आपको चित्र देखे भी होंगे, तो इस चित्र में आपको देखने को मिलेगा कि एक तरह का इस तरह से है और इसमें भी इसमें जो है ये जो है आपको इस तरह का मिलेगा। तो ऐसा जो होता है एसी के ही केस में होता है। इसमें क्या होता है, ये जीरो से जीरो से वन की ओर इसकी जाती है, जीरो से मैक्सिमम और फिर मैक्सिमम से जीरो, इस तरह की होती है। तो इसका सही उत्तर जो हो जाएगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा। तो आप ऑप्शन ए की ओर जाएं। एसी का ये पूरा एसी का वोल्टेज या करंट का चित्र दिखाया गया। तो आप इसमें एसी में वोल्टेज या करंट इसी तरह से बढ़ती है और घटती है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। निम्न चित्र जो है आ, किसे प्रदर्शित करता है? तो आप देखिए यहाँ पे इसमें है ऑप्शन ए डायोड है, सिलिकॉन नियंत्रित दृष्टिकारी, द्विध्रुवीय संधि ट्रांजिस्टर, क्षेत्र प्रभाव ट्रांजिस्टर, मॉसफेट। इसमें किस चित्र को दिखाया गया है? तो आप बताएं, वहां से कमेंट करें फटाफट। तो इसमें जो है एस सी आर में एक पी एन जंक्शन है होता है और इसमें एक P N B silicon transistor diffused होता है और एस सी आर में 30 से 100 एम्पियर तक की धारा प्रवाहित की जाती है। इसका उपयोग रेगुलेटर, मॉड्यूलेटर आदि में किया जाता है। तो इसका ऑप्शन जो हो जाएगा एस सी आर यानी सिलिकॉन कंट्रोल्ड, यानी ऑप्शन बी की ओर जाए, option B silicon control, silicon control दृष्टिकारी, ठीक है, रेक्टिफायर। और सिलिकॉन कंट्रोल रेक्टिफायर में क्या होता है, एक पी एन जंक्शन होता है, पी एन जंक्शन, और उसमें एक P N B silicon transistor fuse होता है, डिफ्यूज होता है, और ये 30 से 100 एम्पियर तक की धारा प्रवाहित कर सकता है। तो इसका प्रयोग रेगुलेटर और मॉड्यूलेटर आदि में किया जाता है। इसका सही उत्तर हो जाएगा option B, option B is the correct answer. Next question, वह संकेत ढूंढें जो तीन पोल वाले एमसीबी को दर्शाता है। देखिए तीन पोल वाले एमसीबी को कौन दर्शाता है, तो इसमें देखिए तीन पोल कहाँ पे है, तो आपको दिखेगा ऑप्शन ए में ये तीन पोल बने हुए हैं। देखिए इस तरह से तीन पोल बने हुए हैं और इस यहाँ पे ऐसे हैं, इस तरह से हैं। तो ये तीन पोल है जो कि तीन पोल वाले हैं, तो इसलिए ऑप्शन इसका ए करेक्ट हो जाएगा। तो एमसीबी का पूर्ण विस्तार जो होता है मिनिएचर सर्किट ब्रेकर होता है। कई बार पूछा जाता है कि एमसीबी का फुल फॉर्म कितना होता है, क्या होता है। यह एक सुरक्षा युक्ति है, यह एक सुरक्षा युक्ति की तरह ही काम करता है। यह एक लघु आकार का परिपथ वियोजक है जो जो क्या करता है, ओवरलोड होने की स्थिति में अपने आप बंद हो जाती है। अगर कहीं ओवरलोड पता चलता है एमसीबी को तो ये क्या करता है, अपने आप बंद हो जाता है। तो आगे की क्वेश्चन की ओर चलते हैं, तो इसका ऑप्शन ए सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा लैंप नीचे दिए गए प्रतीक से संकेतित होता है? तो ये देखिए, ये जो कौन सा लैंप है, तो इस तरह के लैंप आपको इस तरह का प्रतीक दे करके आपको क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा, इस तरह का प्रतीक दे करके। तो आप ध्यान दें, यहाँ पे ऐसे प्रतीक आपको देखने को मिलेंगे। और इसमें जो है आपको ऑप्शन ए है डिस्चार्ज लैंप, ऑप्शन बी है फ्लोरोसेंट लैंप, ऑप्शन सी है ऑक्सीलेटरी लैंप, ऑप्शन डी है नियॉन लैंप, ऑप्शन ई है फ्लैश लैंप। तो इसमें देखिए कौन सा लैंप है, तो इसमें ये डिस्चार्ज लैंप है, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन ए होगा इसका उत्तर। तो ये डिस्चार्ज लैंप का फोटो दिया गया है और इस डिस्चार्ज लैंप को के को प्रतीक से, से संकेतित होते हैं। तो चलिए आगे की ओर चलते हैं। निम्न दिए गए चित्र में विद्युत धारा पर, परिणाम परिणामित्र किसे प्रदर्शित करता है? देखिए एक तरह का सर्किट है, ऐसा सर्किट आपको सब स्टेशन में देखने को मिलेगा। सब स्टेशन में आप जाएंगे तो आपको क्या होगा, वहाँ पे देखने को मिल सकता है। ये इसमें देखिए कौन सा हो सकता है, तो इसमें देखिए केवल ए परिणामित हो सकता है, नहीं ऐसा कुछ कुछ भी नहीं है कि ये नहीं हो सकता। ये ऑप्शन ए क्या है, गलत है। ऑप्शन बी, ये ऑप्शन बी है केवल बी, तो हाँ ये बी जो है इसका जो है आपको जब भी दिखने को मिलेगा इस तरह से आपको सिंबल के रूप में, ये ट्रांसफार्मर का परिणामित्र का, ट्रांसफार्मर परिणामित्र को ही कहा जाता है, ट्रांसफार्मर का ये आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। और केवल डी तो ये भी नहीं है कि ए और डी तो एक ही जैसा है, तो ये भी नहीं होगा। आ, केवल सी देखिए ये वो भी नहीं होगा, तो ऑप्शन ए और बी, तो ऑप्शन ए और बी नहीं हो सकता क्योंकि ए में अलग चित्र है और बी में अलग चित्र है, तो ये दोनों भी नहीं हो सकता, तो इसीलिए केवल बी होगा और इसीलिए ऑप्शन बी क्या है, करेक्ट आंसर है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए I triple E और ए एन एस आई प्रणाली में फ्यूज के लिए निम्नलिखित में से कौन सा प्रतीक है? ठीक है, तो इस तरह में हम क्या कर सकते हैं, फ्यूज का प्रतीक ढूंढते हैं। तो देखो फ्यूज का प्रतीक जो होता है वो इस तरह के एस बना होता है, इस तरह का। तो ऐसा अगर आपको फोटो मिलता है तो निश्चित रूप से वो फ्यूज का होगा। देखिए इसमें एक ऐसा फोटो यहाँ पे देखने को मिलता है ऑप्शन सी में, तो option C is the correct answer. और ये जो है टू वे स्विच है, ये क्या है, टू वे स्विच है, टू वे स्विच है।
ऑप्शन डी में टू वे स्विच है, तो इसमें ऑप्शन सी जो है आपका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, तो आगे मैं चलता हूँ, इसमें बता देता हूँ कि इसकी व्याख्या है, फ्यूज एक सुरक्षा युक्ति है जो नियत मात्रा से अधिक धारा बहने पर परिपथ को तोड़ देती है। तो आप ध्यान रखें, फ्यूज सुरक्षा युक्ति के तहत आता है और अगर धारा एक नियत मात्रा से अधिक होगी तो यह परिपथ को क्या कर देगा, अलग कर देगा। सामान्यतः फ्यूज की रेटिंग एम्पियर्स में मापी जाती है। तो आपको कभी क्वेश्चन पूछा भी जाता है कि फ्यूज की रेटिंग होती है वाट में, एम्पियर में, वोल्टेज में। तो इस तरह से फ्यूज की रेटिंग हमेशा जो होती है वो एम्पियर में ही होती है। तो करेक्ट आंसर जो हो जाएगा आपका ऑप्शन इसमें ऑप्शन सी होगा, फ्यूज का जो संकेत पूछा गया था तो वो है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप यहाँ पे देख सकते हैं, रिहोस्टेट का प्रतीक क्या है। आपने क्लास टेंथ में भी पढ़ रखा है और भी आगे एलेवेंथ ट्वेल्थ भी किया होगा तो वहाँ भी पढ़ रखा है, और अगर ITI की होगी तो वहाँ भी आपको रिहोस्टेट का प्रतीक देखने को मिला होगा। रिहोस्टेट क्या होता है, एक तरह का वेरिएबल फ्रीक्वेंसी, वेरिएबल जो है रेसिस्टेंस होती है, तो उसको रिहोस्टेट बोला जाता है। तो उसमें हम बार-बार उसके रेसिस्टेंस को चेंज कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं। तो ऐसा अगर आपको देखने को मिलता है तो ये ऑप्शन ए में है जो कि आपको मिल रहा है यहाँ पे, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, आप ध्यान दें, रिहोस्टेट एक परिवर्तित प्रतिरोध है जिसको आप बार-बार परिवर्तन कर सकते हैं, जो प्रतिरोध के अलग-अलग मानों हेतु निकाय में टेप किया जा सकता है। तो इसका सही उत्तर जो हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा। ऑप्शन ए, आप ऑप्शन ए में सिंबल देख रहे हैं तो option A is the correct answer. Next question, आप यहाँ पे ध्यान दें। नेक्स्ट क्वेश्चन, दी गई आकृति में प्रदर्शित प्रतीक दर्शाता है। तो आप देखें ध्यान से, ये एक आपको लग रहा होगा कि मोटर का लग रहा है सिंबल, क्योंकि इसमें एम लगा हुआ है, और ये कौन सा मोटर है आपको बताना है। ठीक है, तो हम इसमें आपको दिखाना चाहते हैं कि किस प्रकार के, ये कौन सा प्रकार का मोटर है। देखिए ये मोटर का ही है और ये मोटर को दिखाना चाहता है, तो ऑप्शन ए है इसमें सर्वो मोटर, ऑप्शन बी है तुल्यकाली मोटर को दिखाता है, ऑप्शन सी है थ्री फेज इंडक्शन मोटर को, ऑप्शन डी है मोटर को। देखिए ये आकृति मोटर को दिखाता है और इसमें कोई स्पष्ट नहीं हो रहा है कि ये तीन फेज इंडक्शन मोटर है या तुल्यकाली सिंक्रोनस मोटर है या सर्वो मोटर है, इस तरह का कोई भी नहीं। ये सिर्फ और सिर्फ बता रहा है क्या, ये मोटर का सिंबल है, इसलिए ऑप्शन डी क्या होगा, सही होगा, ऑप्शन डी। और इसमें बच्चे कंफ्यूज करके कोई और मोटर का दे सकता है। इसमें सिंपल एक मोटर का सिंबल है, किसी भी विशेष प्रकार का मोटर नहीं है। इसमें एक वाइंडिंग दिया गया है और एम के नीचे इस तरह का लिखा है, तो एक तरह से ये जो हो सकता है डीसी मोटर का आप बोल सकते हैं, लेकिन डीसी मोटर कहीं भी दिखाया नहीं गया है। तो आप आशा करता हूँ कि समझ रहे होंगे, आपको इस तरह के सिंबल पर आधारित क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें दिया गया नीचे दिखाया गया संकेत क्या दर्शाता है। देखिए इस तरह के आपको संकेत आपको मिलेगा देखने के लिए एग्जाम में, तो आप इसको क्या दिखा सकते हैं। देखो अगर ऐसा संकेत आपको मिलता है तो इस तरह से हीट रेडिएट होने का, इस तरह से हीट रेडिएट होता है, हीट रेडिएट होता है और ये एक कर्व लाइन के द्वारा ही हीट देखने को मिलता है। तो इस तरह के आपको अगर मिलता है तो कहीं ना कहीं वो क्या होता है, हीटर का, हीटर का ही वो संकेत होता है। तो इसीलिए ऑप्शन, ऑप्शन जो है सी ये करेक्ट आंसर है। तो option C is the correct answer. तो आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। यह प्रतीक निम्नलिखित में से कौन सा प्रतिरोधक को इंगित करता है। आप ध्यान दें यहाँ पर और कमेंट भी करते चलें। देखिए इसमें एक फिगर दिखाया गया है इस तरह का, आपको इस तरह के फिगर दिखा करके आपको क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। प्रीसेट, इसमें ऑप्शन ए है प्रीसेट प्रतिरोधक, ऑप्शन बी है लाइट डिपेंडेंट प्रतिरोधक, ऑप्शन डी है रिहोस्टेट, ऑप्शन सी है मैग्नेटो प्रतिरोधक, ऑप्शन ई है पोटेंशियोमीटर। तो इसमें आप देखिए ये जो हमारा है किस तरह का है। देखो इसमें हम क्या करते हैं, इसको प्रीसेट कर सकते हैं पहले से, इस ऐसा प्रतिरोधक जिसको हम पहले से ही सेट करके रखते हैं कि इतना एम्पियर पे ये काम करेगा, ठीक है। इस तरह से इसमें हम क्या करते हैं कि इसको सेट कर सकते हैं। तो इसीलिए इसका ऑप्शन ए क्या हो जाएगा, वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा, प्रीसेट प्रतिरोधक है, तो इस तरह से आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, ठीक है। आगे की ओर चलते हैं। निम्नलिखित प्रतीक क्या दर्शाता है। देखिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया है, ALP एग्जाम में भी ये पूछा गया है 2019 के शिफ्ट 2 में। तो आप ध्यान दें, ऐसे प्रतिरोधक जिसको कि आप आ, मतलब इसमें बताया गया है, और ये जो है एक तरह का हमारा सिंबल है, आप कैपेसिटर का है, और ये एक पोलराइज्ड कैपेसिटर है। कैसा कैपेसिटर है? पोलराइज्ड, पोलराइज्ड कैपेसिटर है, पोलराइज्ड कैपेसिटर है। तो पोलराइज्ड कैपेसिटर ये ऑप्शन डी में है, ऑप्शन डी हो जाएगा। ये जो दिया गया प्रतीक है पोलराइज्ड कैपेसिटर है। तो हम आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन से अर्धचालक उपकरणों में यह प्रतीक होता है? देखिए ध्यान दें, ये ऐसा जो आप देख रहे हैं सिंबल, इस सिंबल को ध्यान से देखें। ये प्लांट असिस्टेंस 24 दिसंबर 2018 में पूछा गया था और इसमें क्या है कि चार ऑप्शन दिए गए हैं आपको, एलईडी, ट्रांजिस्टर, जीनर डायोड और यूजेटी। देखिए एलईडी का है कि नहीं है इसमें आप विचार करें। इसमें देखिए ये जो है आपका जीनर डायोड है, जीनर डायोड का ये आपने शुरू में देखा था टर्नल डायोड, तो टर्नल डायोड का वो अलग होता है। आप यहाँ पे देखिए अलग-अलग का हम एलईडी का कैसा होता है सिंबल, इसमें देखिए एलईडी का इस तरह से होता है, एलईडी का है ये, जिसमें एनोड और कैथोड दोनों होते हैं। ट्रांजिस्टर का कैसा होता है, ये देखिए दो तरह के ट्रांजिस्टर होते हैं, पीएनपी ट्रांजिस्टर और एनपीएन ट्रांजिस्टर इसमें, ठीक है। देखिए इसमें कलेक्टर से धारा इन कर रही है पीएनपी में और इसमें कलेक्टर से धारा बाहर निकल रही है। जिसमें कलेक्टर से धारा बाहर निकले उसको एनपीएन कहते हैं, जिसमें कलेक्टर से धारा इन करें उसको पीएनपी कहते हैं, ठीक है। आगे आप देख सकते हैं जीनर डायोड है, जीनर डायोड का ये है तीसरा नंबर जीनर डायोड का फिगर है। इसमें क्या होता है, इस तरह के आपको शेप बने होते हैं, इस तरह से आप देख सकते हैं और आप ऐसे कर सकते हैं, ठीक है। तो आगे नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। आप देखिए इसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये ISRO में भी पूछा गया है, TECHNICIAN की एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। 29 अप्रैल 2018 को ये पूछा गया है क्वेश्चन। इसमें देखिए क्या दिया गया है कि विद्युत Electrical प्रणाली में उपयुक्त चिन्ह दर्शाता है। क्या दर्शाता है आप ध्यान दें। क्वेश्चन ए है यूपीएस, क्वेश्चन ये ऑप्शन बी है क्या परिशोधक, ऑप्शन सी है परिवर्तक, ऑप्शन डी है बैटरी। आप ध्यान दें इसमें जो है ऑप्शन जो हो जाएगा ये यूपीएस का है। देखिए यूपीएस में क्या होता है, इधर से डीसी इनपुट की जाती है और इधर से एसी आउटपुट होता है। तो आप देखो ये इन्वर्टर का, इन्वर्टर यानी इन्वर्टर का पूरी तरह से यूपीएस का है, ठीक है। जो डीसी को एसी में बदलता है उसको यूपीएस बोलता है, ठीक है, यूपीएस को दर्शाता है। तो इसका सही उत्तर जो हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा। आगे की ओर चलते हैं।
आकृति में किस प्रकार का प्रतिरोधी दिखाया गया है, आप ध्यान दें। प्लांट असिस्टेंट में फिर ये पूछा गया क्वेश्चन है। तो आप देखिए यहाँ पे जो इस तरह के सैम्बल्स हैं दिए गए हैं और इसमें जो है इस तरह का दिया गया है और इसमें जो, जो ये दिखाया गया है इसको बोलते हैं ऊपर से लाइट आना, लाइट आना। तो ये जो है आपको L D R light dependent resistor है और इसका ऑप्शन बी जो होगा वो करेक्ट होगा। ऑप्शन बी प्रकाश निर्भर प्रतिरोधक है, ये प्रकाश पे डिपेंड करता है। ये पूरे लाइट आ रही है, इस तरह से लाइट पड़ रहा है, इस तरह से लाइट पड़ रहा है, आप देख सकते हैं। तो लाइट डिपेंडेंट रेसिस्टर है। आगे चलते हैं, आकृति में दिखाए गए उपकरण की पहचान करें। आकृति में ये जो दिखाया गया है ये क्या है, आप ध्यान दें। ये जो दिखाया गया है आकृति में एस सी आर है, ट्राइक है, डायक है और यू जे टी है। तो ये एक यू जे टी का ही है, ठीक है, यू जे टी का है। और यू जे, यू जे टी जो होता है एक तरह का, आप ध्यान देंगे इसमें देखने की कोशिश करें, एक करंट कंट्रोल्ड डिवाइस है, ये करंट पे ही कंट्रोल होती है। तो इसका जो ऑप्शन हो जाएगा सही हो जाएगा वो U J T, U J T option D सही होगा। आगे की ओर देखें, निम्नलिखित संकेत किस आ, प्रकार की चेतावनी को दिखाता है। देखिए चेतावनी का प्रकार बताया है, खतरनाक रसायन का, उच्च वोल्टेज का, फिसलने वाली जगह का और फॉर्क लिफ्ट ट्रक का। तो इसमें कौन सा है? देखिए इसमें ट्रक का सिंबल आपको दिख रहा होगा, ठीक है, ट्रक का सिंबल दिखाया गया है और इसीलिए इसका ऑप्शन डी जो हो जाएगा वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन डी की ओर जाए, ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित संकेत फॉर्क लिफ्ट ट्रक की चेतावनी को ही दिखाता है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी। इस वीडियो का सबसे अंतिम प्रश्न है, आप ध्यानपूर्वक इसको देखें। ये निम्नलिखित आकृति दर्शाती है, क्या दर्शाती है? तो आप ध्यानपूर्वक इसको देखेंगे। इंटरमीडिएट स्विच है, tumbler pipe single way switch है, वेट स्विच है, थ्री वे स्विच है। तो इसमें देखिए हमारा जो ये है, इसमें आप ये बीच में इसमें जो लगाया जाता है इस तरह से, इस तरह से होता है। तो ऐसे स्विचों का हम लोग यो टू वे स्विच के साथ एक से अधिक जगहों से अगर किसी बल्ब को कंट्रोल करना है तो उसके लिए हम लोग लगाते हैं। तो ऐसे स्विचों को आप लगा सकते हैं और इससे हमारा कंट्रोल हो जाएगा। तो ध्यानपूर्वक इसको देखें, इसीलिए इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए सही हो जाएगा, इंटरमीडिएट स्विच। तो आज का ये आखिरी प्रश्न था, आज के क्लास का ये आखिरी प्रश्न था और मैं अब आप लोगों से एक निवेदन करना चाहता हूँ, एक विनती करना चाहता हूँ, आप लोग इस चैनल को सपोर्ट करें और इसे अंत तक देखें।
और आप लोग के सहयोग से ही हमारा ये चैनल क्या होगा, ग्रो करेगा। आप लोग हमारे साथ हैं तो चैनल आगे बढ़ेगा। तो निश्चित रूप से आप लोगों को अगर ये वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन्स को दबाना ना भूलें और बेल आइकन्स को दबा के ऑल को सेलेक्ट कर लें। तो मैं आशा करता हूँ आपको ये बातें समझ में आ रही होगी। तो चलिए मैं क्लास को आज आपसे विदा चाहता हूँ। तब तक के लिए जय हिंद।